सो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं उम्मीद करता हूं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, खुश होंगे, सेफ होंगे। एंड आप सभी लोगों का अगेन से बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। दोस्तों होता क्या है कि अक्सर मेरे से बहुत बार लोग सवाल पूछते हैं कि personal loan लेने के लिए हम जो है कहाँ पे जाए, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है तंग आ चुके हैं ज़्यादातर बैंक्स के रिजेक्शन खा खा के, क्योंकि उनको पता है ये चीज़ कि उनके पास अगर डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर भी हैं और बाकी सारी चीज़ें भी प्रॉपर हैं तो ये जस्ट एक लक की तरह आज की डेट में हो गया है बैंक से लोन लेना। और इसका कहीं ना कहीं कारण एकमात्र हम बैंक को दोषी भी नहीं कह सकते। आपको पता है कि इंडिया में पॉपुलेशन कितनी तेज़ी में बढ़ रहे हैं और उसी के साथ में जो है लोगों की नीड्स भी बढ़ रही हैं और उतनी जो है फुलफिल नहीं हो पा रही, सप्लाई कंप्लीट नहीं हो पा रही, तो ऐसे में लोगों को लोन लेना पड़ रहा है। अब बैंक्स भी कितने लिमिट में लोन दे सकती है तो इस चीज़ का आपको पता होना चाहिए। अब खैर ऐसे कंडीशन में अगर हम लोग बात करें कि लोगों को अगर minimum to minimum loan amount की जरूरत है एज अ personal loan में, तो वो आता है पचास हज़ार। पचास हज़ार तो मिनिमम लोन अमाउंट होता ही है personal loan की कैटेगरी में। इसके बाद से बढ़ता है एक लाख, दो लाख, पाँच लाख और बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाता है। लेकिन आज की डेट में अगर आपको अगर सपोज करो अगर आप लोग बैंक से रिजेक्शन खा चुके हो, बैंक से आपने दो तीन बार apply किया है और दोनों बार कई बार तो आने में ही रिप्लाई आने में ही टाइम लगा देते हैं और जब रिप्लाई भी आता है तो सीधा नेगेटिव रिप्लाई कि नहीं होगा ही नहीं। तो ऐसे कंडीशन में आपके पास दूसरा ऑप्शन क्या बचता है? तो दूसरा ऑप्शन क्या, आपके पास बहुत सारे ऑल्टरनेट ऑप्शंस है, लेकिन उतने सारे के बारे में नहीं बताऊंगा, लेकिन एक ही के बारे में बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी रहे, जिसको आप लोग घर बैठे ही apply कर सके, वो है ऑनलाइन मेथड। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अप टू पचास हज़ार रुपये तक का personal loan लेना चाहते हो अगर, तो आप आप आज की इस वीडियो में एकदम सही वीडियो पे आ चुके हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में यही आपको जानने को मिलेगा कि आप लोग अप टू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का personal loan kaise le सकते हो जस्ट अपने मोबाइल के थ्रू। तो वीडियो को आप लोगों को पूरा एंड तक देखना है। इसी के साथ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि ये पूरा काम आज एक online loan एप्लीकेशन के माध्यम से होने वाला है, तो स्टेप्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों ने वीडियो में समझाए गए पूरे स्टेप्स को ध्यान से फॉलो नहीं किया तो कोई फायदा नहीं होने वाला है आप लोगों के वीडियो को देखने का, क्योंकि स्टेप्स के बेसिस पे ही मैं आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझा पाऊंगा कि क्या डॉक्यूमेंटेशन है और क्या कुछ चीज़ें। इसी के साथ में पैन कार्ड और आधार कार्ड आप दोनों को ये दो मेन डॉक्यूमेंट साथ में रखना है विद your bank details. और साथ ही में वीडियो के किसी भी पार्ट को कहीं भी प्लीज़ स्किप नहीं करना है। अगर आप लोगों ने कहीं भी किसी भी पार्ट को स्किप कर दिया तो फिर वीडियो बनाने का ना कोई फायदा रह जाएगा और ना फिर आप लोगों को कोई चीज़ समझ में आने वाली है, क्योंकि जाहिर सी बात है जब आप लोग वीडियो को स्किप ही करके जाओगे तो फिर देखने का मतलब ही क्या रह जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें, क्योंकि सारे पार्ट्स एक दूसरे से कनेक्टेड है। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले आपको हमारे वीडियो को लाइक करना है। लाइक करना वीडियो को बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। इसी के साथ में आप लोगों को इस वीडियो को शेयर करना है। कहाँ शेयर करना है? सभी फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर करो, जहाँ भी आप लोग शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स, कलीग, रिलेटिव्स और सभी दोस्तों के साथ में। और इसी के साथ में जो ये सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको टैप कर देना है और हमारे चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मेन रीज़न ये है कि जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको पता है हम लोग रोजाना बेसिस पे वीडियोस क्रिएट करते हैं, और क्योंकि रोजाना बेसिस पे आपको वीडियोस देखने को मिलेगी तो इस इससे आपके जो है नॉलेज में भी कहीं ना कहीं इंक्रीजमेंट होगी और दूसरों को भी आप लोग जो है इसके बारे में बता सकते हो। साथ ही में जो ये कमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, किस जगह से आप लोग अपनी वीडियो देख रहे हो और साथ ही साथ आप लोगों के लोन लेने का मेन पर्पस क्या है नीचे मुझे कॉमेंट बॉक्स में भी लिख के बता देना है। तो कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को करनी होगी। अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो।
तो मैं बता दूं ये है हमारा मेन वीडियो जो कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो। इस वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। सो ये जो टाइटल है आपको सिंपली करना है कि आपको इस टाइटल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग जो है इस टाइटल पे क्लिक करोगे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे ही खुल जाए थोड़ा सा आपको ऊपर बढ़ना है जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये Website Link. तो ये जो Website Link देखने को मिल रही है इसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, आपको सिंपली इस पर टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे आप जो है ये जो Website Link है ये ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा गूगल का एक सर्च रिजल्ट जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा एक Loanpaao डॉट इन करके, और ये आपके सामने पेज जो है ये तभी आएगा जब आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के थ्रू क्लिक करके इस पेज पे आओगे, तभी आपके सामने पेज शो करेगा जहाँ पे जो फर्स्ट वेबसाइट दिख रही है Loanpaao डॉट इन करके, आपको इसी पे टैप करना होगा और आप लोग सिंपली पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल लोन प्लेटफॉर्म पे। अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि Loanpaao डॉट इन जो है एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉग वेबसाइट है जहाँ पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहाँ से आप लोग loan kaise le सकते हो, apply कर सकते हो, उसके बारे में प्रॉपर डिटेल्स और जानकारी आपको मिल जाएगी Loanpaao डॉट इन के वेबसाइट पर। और जब आप लोग वेबसाइट के अंदर जाते हो तो आपका पहला स्टेप भी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग आए दिन यूज़ करते होगे। फॉर एग्जांपल के लिए आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, इसके अलावा भी काफ़ी सारे ब्राउजर्स होते हैं। तो सिंपली आप लोगों को अपने फ़ोन का जो है ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे तो गूगल का सर्च इंटरफेस भी खुल जाएगा, जैसे कि आप लोग भी ये बात अच्छे से जानते हो। गूगल का जैसे सर्च इंटरफेस खुल जाए तो जो गूगल का सर्च बार दिख रहा है आपको इसलिए इस पर टैप करना है, सिंपली इस पर टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे अब यहाँ पे जो मैं आपको वर्ड बता रहा हूँ इस वर्ड को जाके सिंपली आपको सर्च करना है जो कि है Loanpaao डॉट इन। इस वर्ड को डालो और सिंपली कर दो सर्च। तो जैसे ही आप लोग Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा जो कि आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पे जो सर्च रिजल्ट और ये जो रिजल्ट आया ये तभी आया जब आप लोग ये ब्राउजर पे जाके सेम चीज़ डालोगे। और इसको मैंने जिस तरीके से लिखा हुआ है Loanpaao डॉट इन को, आपको भी जाके एग्जैक्ट यही वर्ड सर्च करना है। ध्यान रहे आपको इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है, सेम वर्ड ये लिखना है। इसके बाद आपको कर देना है सर्च। तो जैसे ही आप लोग सर्च कर दोगे तो गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा आप लोगों के सामने और गूगल के सर्च रिजल्ट पे आपको मिलेगा Loanpaao डॉट इन का एक ऑफिशियल साइट, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये जो वेबसाइट दिख रही है। और ये जो वेबसाइट है आज हमें इसी पर टैप करना है, क्लिक करना है और इस वेबसाइट के अंदर जाना है और तभी हम लोग जान पाएंगे कि वो कौन सा online loan एप्लीकेशन है। इसकी हेल्प से आप लोग ईजिली अप टू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का personal loan apply कर सकते हो। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पे कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पे क्लिक कर दोगे, क्लिक करने के साथ ही आपको थोड़ा सा वेट करना है जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन करके, जैसे कि मोबाइल स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो। वेबसाइट ओपन होने के साथ ही फिर करना क्या है, लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इनमें से सिंपली एक app loan का सेक्शन होगा, आपको इस पर करना है सिंपली टैप। तो जैसे ही आप लोग app loan के सेक्शन पर टैप करोगे तो एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड जितने भी आपके सामने आर्टिकल्स है वो आ जाएंगे। इसके बाद करना क्या है, आपको राइट साइड में एक सर्च बार है, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करके आपको इजिली टैप करना है कैश फिश। ठीक है, आपको ये वर्ड डालना है कैश फिश वेबसाइट के अंदर और कर देना है सिंपली सर्च। तो जैसे आप लोग कैश फिश डाल के सर्च कर दोगे आपके सामने एक आर्टिकल आ जाएगा कि कैश फिश loan app से loan kaise le, जैसे कि आपके सामने आर्टिकल आ चुका है। और ये जो कैश फिश loan ऐप है आज हम इसी लोन ऐप के माध्यम से लोन लेने भी वाले हैं। तो इसलिए आपको करना क्या है, कैश फिश लोन ऐप वाले आर्टिकल पर आपको इजीली टैप करना है। टैप करोगे आपका ये आर्टिकल ओपन हो जाएगा, जानकारी मिलेगा कि कैश फिश ऐप क्या है, इस लोन ऐप से लोन कितना मिलता है, loan kaise apply करते हैं और बाकी की सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी इसके अंदर। तो पूरी जानकारी को आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है, पढ़ने के साथ ही काफ़ी नीचे जाना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी apply now का बटन जो कि ये है।
सो ये जो आपको apply now का बटन आपको सिंपली देखने को मिल रहा है, आपको इजीली इस पर टैप करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही सीधा पहुंच जाओगे कैशविश ऐप के मेन होम पेज पे। एंड वहां पहुंचने के साथ ही फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको लोन को कैसे प्रोसेस और कैसे apply करना है। और इसके लिए आपको इस apply now के बटन पर कर देना है क्लिक। आप लोग apply now के बटन पे इजीली टैप कर दोगे, आपके सामने खुल के आ जाएगा कैशविश ऐप का मेन होम पेज, जहाँ पे आपको हर एप्लीकेशन की तरह यहाँ भी आपको जो है परमिशन रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पे टिक मार्क करके एक्सेप्ट के बटन पे आपको इजीली टैप कर देना है। इसके बाद देख सकते हो कि यहाँ पे कैशविश ऐप का मेन होम पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आपको पचास हज़ार रुपये जो है आपको मैक्सिमम लोन अमाउंट मिल जाएगा, लिखा भी हुआ है। तो यहाँ पे apply now के बटन पे आपको सिंपली टैप करना है, जिससे आपको सबसे पहले साइन अप करना होगा, क्योंकि आपको रजिस्ट्रेशन करना है। आप लोग फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन पे आओ, मोबाइल नंबर डालना है, नेक्स्ट के बटन पे आपको इजीली टैप करना है। और यहाँ पे अब आपको दो चीज़ें करनी है। इन दो चीज़ों के बेसिस पे आपका जो है ईजिली फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का personal loan apply हो जाएगा, जहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी केवाईसी डॉक्यूमेंट में बस दो डॉक्यूमेंट, पैन कार्ड और आधार कार्ड को अपलोड करना है with your number and with your selfie. और साथ ही में जो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल प्रोफाइल, आपका वर्क इन्फॉर्मेशन और लास्ट में लास्ट में जो है अल्टरनेट इन्फॉर्मेशन देकर स्टार्ट के बटन पे आपको इजीली टैप कर देना है। सबसे पहले यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट की बात आती है, तो यहाँ पे कुछ पांच चार चीज़ें आपको करनी होगी। सेल्फी फोटो डालनी है, आधार का फ्रंट, आधार का बैक, पैन कार्ड की फोटो और सिंपली आपको कर देना है सबमिट। ये करने के साथ ही इसके बाद आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है और सिंपली आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल्स डाल देनी है और आपका लोन जो है ईजिली apply हो जाएगा कैशविश ऐप के मदद से। उम्मीद है इस वीडियो में समझाई गई चीज़ें आपको समझ में आई होगी। और वैसे बेसिकली यहाँ पे बात करते हैं कि यहाँ पे जो भी चीज़ें मैंने बताई है ये बहुत ज़्यादा ईजी है, ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि एप्लीकेशन से लोन लेना बहुत ज़्यादा आसान है एज़ कंपेयर टू ब्रांच या बैंक से लोन लेना। और अगर कोई भी चीज़ आपको समझने में दिक्कत या परेशानी आई है तो आप लोग वीडियो को दोबारा से देख सकते हो, या फिर अगर आपको तब भी कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा रेयरली और ऐसा है कि बिल्कुल समझ में ही नहीं आ रहा है तो नीचे कॉमेंट्स में पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में भी Instagram की लिंक दी हुई है मैंने, वहाँ पर भी जाके पूछ सकते हो, या फिर आप लोग सिंपली, या फिर मैं आप लोगों से मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, गुड बाय।